हेलो फ्रेंड, राधे राधे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kavita home and kitchen में। फ्रेंड, आज बनाएँगे हम मिर्च का अचार। इसके लिए मैंने ये आधा किलो मिर्च ली है और इनको धोकर मैंने अच्छे से कपड़े से साफ़ कर लिया है। इनमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। गाइस, इसको बनाना बहुत ही सिंपल है और खाने में तो लाजवाब है। हमें इस तरह से इन मिर्चों पे चीरा लगा लेना है। हमें सारी मिर्चों में ऐसे ही चीरा लगाना है। फ्रेंड, मैंने सारी मिर्चों पे चीरा लगा दिया है। देखिए, यदि आप ज़्यादा बड़ी मिर्चें लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हैं। हमने मीडियम साइज़ की मिर्चें ली हैं। अभी इसके लिए मसाला भी तैयार कर लेते हैं। देखिए, मैंने मसाला ले लिया है। मैंने मसाले में नमक लिया है स्वाद के अनुसार। एक चम्मच हल्दी पाउडर ली है, दो चम्मच हमने सौंफ ली है, दो चम्मच मेथी दाना और आधा कप हमने तेल लिया है। साथ ही हमने राई ली है, राई को हमने पीस लिया है। इसको ज़्यादा बारीक नहीं पीसना, बस दरदरा ही पीसना है। अब हम इस सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड, इस तरह से आप भी अचार बनाएँगे तो आपका अचार भी लंबे समय तक चल जाएगा, वो ख़राब नहीं होगा। देखिए, मैंने सारे मसाले को मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ये तेल डाल देंगे। हमें पहले आधा तेल डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद अब ये बचा हुआ तेल भी इसमें डाल देंगे और फिर से इसको मिला लेंगे अच्छे से। मसाले को मिलाने के बाद अब हम मिर्चें लेंगे और इनको इस तरह से खोल लेंगे और इसके अंदर थोड़ा थोड़ा मसाला भर देंगे। यदि आप इनको पूरा भरना चाहो तो पूरा भी भर सकते हैं, लेकिन मैं इनको पूरा नहीं भरूँगी थोड़ा थोड़ा सा इसमें मसाला डालूँगी। इसी तरह से हम अपनी सारी मिर्चों को तैयार कर लेंगे। फ्रेंड, पहले मुझे भी नहीं आता था मिर्च का अचार बनाना। मैं जब भी बनाती थी वो ख़राब हो जाता था, लेकिन मैंने अपनी पड़ोस वाली ताई से इसको बनाना सीखा है। अब ये ख़राब नहीं होता, बहुत अच्छा ये अचार बनता है। देखिए, मैंने सारी मिर्चों में मसाला भर दिया है। अभी हम इन सारी मिर्चों को एक डिब्बे में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यदि आपके पास कांच का डिब्बा है तो आप उसमें डाल सकते हैं। मेरे पास प्लास्टिक का डिब्बा है, मैं इसमें ही इसको डाल रही हूँ। इसमें भी ख़राब नहीं होंगी। इसमें डालने के बाद इसको एक दिन की धूप लगा दें तो मिर्च का अचार ख़राब नहीं होता। गाइस, तैयार है मिर्च का अचार। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.